My dear student good morning. मैं RC Singh इस वीडियो में बताऊंगा अभ्यास पंद्रह बी। दोस्तों हम आपको बता दें, इसके पहले के वीडियो में अभ्यास पंद्रह ए हमने पूरा अच्छे से बता करके फिनिश किया है। वह वीडियो इसी वीडियो में आई बटन के रूप में और इन स्क्रीन रूप में वीडियो लग जाती है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, यानी कि पंद्रह सी देखना है तब भी आई बटन के रूप में और इंड स्क्रीन के रूप में देख सकते हैं। यानी इसके पहले के वीडियो और इसके बाद की वीडियो का वीडियो जो लगती है वो आई बटन के रूप में लगती है और इंड स्क्रीन के रूप में लग जाती है, अर्थात अंत में भी लगती है और बीच बीच में ऊपर आई बटन के रूप में लग जाती है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो अभ्यास पंद्रह बीस शुरुआत करने से पहले हम आपको बता दें कि जो क्रम वाइज देखते हैं उनको ज़्यादा समझ में आता है। ठीक है, हम आपको इतना ही कहेंगे कि अच्छा जब आपको लगता है तो अपने दोस्तों तक इसको पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। लिखा गया है कि बारह बारह तेरह बारह दस का बहुलक बताइए। बहुलक क्या होता है समझते हैं। बहुलक का अर्थ होता है सर्वाधिक बारंबारता वाला आंकड़ा। ठीक है, आपके बुक में लिखा गया है, देख सकते हैं। बहुलक का मतलब होता है, बहुलक का अर्थ होता है कि सर्वाधिक जिसकी बारंबारता सबसे ज्यादा हो। बारंबारता मतलब ऐसे समझो कि वह संख्या जिसकी संख्या सबसे ज्यादा हो, जो सबसे अधिक बार आया हो, उसी को बहुलक माना जाता है। ठीक है, कहने का मतलब अगर देखा जाए, इसको हल किया जाए, इस क्वेश्चन को हल किया जाए तो बस इतना ही इसके लिए लिख सकते हैं। जैसे मान लेते हैं पहले का, पहले लेते हैं हम लोग। ठीक है, पहला वाला सवाल हम लोग हल करें तो देखो बारह कितनी बार आया हुआ है, एक दो, देखो बारह बारह, उसके बाद कितना है तेरह है, फिर बारह है, फिर आपका दस है, है ना, यही है ना आपका। देखो कितनी बार लिखा गया बारह, एक दो तीन, तीन बार है ना। देखो कहने का मतलब ये है बारह कहाँ कहाँ लिखा गया है। देखो बारह एक बार यहाँ लिखा गया है, दो बार, तीन बार, इसकी संख्या ज्यादा है, इसकी बारंबारता ज्यादा है, इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि बहुलक क्या होगा। बहुलक बराबर लिख सकते हैं, बहुलक अगर लिखना हो तो लिख लीजिए, बहुलक बराबर लिख सकते हैं कितना है, बारह है। ओके, अब आपको ले चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए दूसरा नंबर देखिएगा, दूसरा नंबर क्वेश्चन में दिया गया है निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करना है। तो पहले क्वेश्चन को नो, नोट कर लो आप। नोट करने के बाद सबसे देखो सबसे ज्यादा संख्या किसकी आई है, देखिए बारंबारता किसकी ज्यादा है, किस संख्या की बारंबारता सबसे अधिक है, जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होती है वही जो है बहुलक होता है। ठीक है, तो देखोगे दो नंबर लिखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर दो, दो का पहला वाला पार्ट है। देखो दो का पहला वाला पार्ट में लिखा गया है, कितना लिखा गया है, संख्या वाले लिख लीजिए, कितना लिखा गया है, तेरह, चौदह, फिर दस, फिर बारह, ग्यारह, फिर बारह, है ना, बारह, तेरह, बीस, अठारह, बारह, दस और फिर बारह लिखा गया। हमने क्वेश्चन को नोट कर लिया। क्वेश्चन को नोट करने के बाद आप लोग देख पा रहे हैं कि देखो सबसे ज्यादा बारंबारता किसकी है, तेरह कितनी बार है। अगर तेरह देखेंगे, तेरह कितनी बार है, एक बार यहाँ लिखा गया है, एक बार यहाँ पर लिखा गया है, तेरह दो बार है, ठीक है। और चौदह जो है कितनी बार लिखा गया है, चौदह सिर्फ एक ही बार लिखा गया है। दस देखेंगे तो दस जो है सिर्फ दो बार लिखा गया है, दस यहाँ पर, दस यहाँ पर, है ना। फिर बारह देखेंगे तो जो है देखो बारह कहाँ कहाँ लिखा गया है, देखो ध्यान से देखो, बारह यहाँ पर भी है, एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार, है ना। कहने का मतलब बारह देखो एक, दो, तीन और चार बार, यानी बारह ही ऐसी संख्या है जो सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा बार आया है ना। तो बहुलक बराबर हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि बहुलक, इसका आंसर क्या होगा, बहुलक, बहुलक बराबर लिख सकते हैं बारह है, इसका बहुलक क्या है, बारह है, ठीक है। यानी कि जिस संख्या की बारंबारता सबसे अधिक है हो उसी को बहुलक बोलते हैं, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में अर्थात दूसरे का दूसरा वाला पार्ट में भी ऐसे ही करना है आपको। यहाँ पर देखो कितनी, किसकी, किस संख्या की बारंबारता सबसे ज्यादा बार है, किस संख्या की बारंबारता सबसे ज्यादा बार है, यहीं पर ऐसे देखो, मतलब कि सबको गिन लो आप। तो हम आपको बता दें, देखो उन्नीस है, पच्चीस, छत्तीस, अड़तीस, बीस, अठारह, फिर अड़तीस, फिर अड़तीस, फिर बाईस है, उसके बाद अड़तीस, अड़तीस है। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा बार अड़तीस आया हुआ, देखो एक बार अड़तीस यहाँ पर है, एक बार अड़तीस यहाँ पर है, फिर अड़तीस, फिर अड़तीस, फिर अड़तीस, देखो एक दो तीन चार पाँच ना, यानी कि अड़तीस वह संख्या, अड़तीस वही संख्या है जो सर्वाधिक बार आया हुआ है। तो बहुलक का अर्थ ही होता है कि बहुलक का अर्थ होता है सर्वाधिक बारंबारता वाला आंकड़ा, यानी सबसे ज्यादा, यानी कि जिस संख्या का आंकड़ा सबसे ज्यादा हो वही बहुलक होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो बहुलक बराबर कितना लिख सकते हैं, अड़तीस लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिएगा, क्वेश्चन नंबर जो है तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा गया है निम्नलिखित बंटन का बहुलक ज्ञात कीजिए। हम आपको बता दें कि इसके पहले के वीडियो और इसके बाद के वीडियो, सभी वीडियो का जो लिंक होता है आई बटन के रूप में और इन स्क्रीन के रूप में इसी वीडियो में लग गई है, आप लोग देख सकते हैं। इंड स्क्रीन के रूप में वीडियो लगती है और आई बटन के रूप में जो है ऊपर जो इसी वीडियो में लगती है वह आई बटन होता है, यानी उसका लिंक दिया रहता है इसी वीडियो में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन लिखा गया निम्नलिखित बंटन का बहुलक ज्ञात करना है। तो बहुलक हमने आपको पहले बता दिया कि जिस संख्या का बारंबारता सबसे ज्यादा हो, ठीक है, जिस संख्या का बारंबारता सबसे ज्यादा हो उसी को बहुलक बोलते हैं। ठीक है, तो हम लोग बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि निम्नलिखित बंटन का बहुलक ज्ञात करना है। ये पद है, ये जो जितना ऊपर लिखा गया पद है इसकी बारंबारता है, यानी इस बार इस पद की बारंबारता कितनी बार है। देखो सबसे ज्यादा जो जिसकी बारंबारता रहती है वही बहुलक होता है। इसमें बोला है बहुलक ज्ञात करने के लिए, ठीक है ना, बोला क्या गया है बहुलक ज्ञात करने के लिए। तो बताओ ये पद है और इसकी बारंबारता क्या है, ग्यारह है। सबसे ज्यादा किसकी संख्या है, बारंबारता किसकी ज्यादा है, इसकी ज्यादा है ना, यानी ग्यारह की। तो ग्यारह वाला पद क्या हो गया, छब्बीस ना, तो छब्बीस क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। यदि आपको अभ्यास पंद्रह से तुरंत देखना है तो वीडियो के एंड में जो वीडियो लग रही है इस पर क्लिक करके तुरंत देख सकते हैं। बस चलते चलते बस आपको इतना ही कहेंगे कि एक लाइक करके और अपने दोस्तों को इसको शेयर करके तभी जाइएगा। धन्यवाद।